जैहिं सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes with Sumit Zen YouTube चैनल में दोस्तों आपकी रोज किलास सवा साड़े नौवजे होती है और रात्री नौवजे होती है हिंदी की ठीक है बहुत सारे वीडियो मैंने आपको तिर्की वीडियो दिये हैं दोस्तों हिंदी के ठीक है और एक पूरा 10 गंटे का वीडियो मैंने आपको दिया है जिसमें आपका हिंदी पूरा कबर हो जाएगा ठीक है तो वो वीडियो जरूर देखें दोस्तों और आज का जो टिर्की वीडियो है वह बहुत ही मस्त होने वाला है अज हम पढ़ने वाले अस्ट चाप के कवियों का काल क्रम अध लिंक अप जॉआन करें यह नंबर है और जो भी चैनल के जोइन मैंबर बन सकती है alon one हो जाती है जहां पर आप को चुटी कुम्ब के सूर परमानंदा कशन चीत गोविन्दा और चतरवुजननन्दा कैसे पढ़ोगे आप कुम्ब के सूर परमानंदा कशन चीत गोविन्दा और चतरवुजननन्दा इस प्रकार से आप लै बना लेना और आपको ये इस प्रकार से क्रम से याद हो जाएंगे दोस्तो कुम्ब के सूर परमानन्दा, कुम्बन दास, सूर दास, परमानन्द दास, कश्न दास, छीत स्वामी, गोवन दास, चत्रबुझ दास, और नन्द दास यह आपके क्रम से क्या हो जाएंगे दूसतों, अस्ठ छापके कभी हो जाएंगे ये आपको ट्रेक याद रख लेना है अब देखो दोस्तों कुम्बन दास हैना कुम्बन दास का जन्म 1468 में हुगा सूर्दास 1478 परमानन दास 1493 गश्न दास 1495 छीत स्वामी 1501 गोविंद दास 1505 चतरभुज दास 1530 और दोस्तों नंद दास 1533 अब यहां से आपके कुम्बन दास सबसे बरिष्ट माने जाते हैं कुम्बन दास सबसे जो दोस्तों कम उम्बर के माने जाते हैं सबसे छोटे माने जाते हैं वो नंद दास ये तो आपको हो गया फिर दूसरे नंबर पर सूर्दास आते हैं तो ये याद रख लेना है कुम्ब के सूर परमानन्दा, क्रश्न छीत गोविंदा और चतरवुजननन्दा, ये आपको याद रख लेना है, और ये क्रम बद्ध कभी, आपकी नेट रुपी जीटी एक्जाम में क्रम बद्ध कभी पूचे जाते हैं, ठीके, इनको याद रख करना है, दो सेकंड में, और आपका बिल्कु सही आंसर हो जाता है, दोस्तो, बिठल नात, अश्ट छाप के संस्तापक कभी कौन मान जाते हैं, ठीके, किलियर, अंगला कोस्चन आप से पूचा जाता है, कि अश्ट छाप की स्थापना कब होई, दो सेकंड में आप उत्तर अपना कमेंट में लिखते जाएं, और आपने बिल्कु सही बताया है, कि अश्ट छाप की स्थापना होई है, 1565 में, ठीके, बिल्कु सही है, ठीके, नेक्स्ट आप से पूचा गया दोस्तो, अश्ट छाप में बल्लवाचार के सिस्स के नाम बताईए, अब बल्लवाचार के कुम्ब के सूर पर कशन बैठे हैं, ये बल्लवाचार के सिस्स हैं, कुम्ब से कुम्बन दास, सूर से सूर दास, पर से परमानन्द दास, कशन से कशन दास, ये चार जो हैं दोस्तो बल्लवाचार जी के सिस्स कहलाते हैं, ट्रिक क्या है अपनी कुम्ब के सूर पर कशन बैठे हैं ठीक है ये ट्रेक हैं और ये PDF आदी दूस्तों जोईन मेंबर को जोईन बाट्स ऑफ ग्रूप में मिलती है ठीक है और बल्लवाचार की चार से सो जाएंगे नेक्स्ट आप से पूँचा जाता है अश्टचाप के अश्टचाप में बिठलात की सिस्थ के नाम बताईए तो अश्टचाप में पूँचा गया है तो इसको याद रख लेना है गोविंदा छीत चत्रवुज नंदा गोविंदा चीत चत्रवुज नंदा ठीक है तो गोविंदा से गोविंदास चीत से चीत स्वामी चत्रवुज दास चत्रवुज दास नंदा से नंददास यह बिठालाथ के चार सिस थे और वो काई के थे दोस्तो बल्लबाचार के चार सिस थे इस प्रकार से यह अश्चाप की स्थापना हुई चार बिट्ठलाथ की सिस और चार बल्लबाचार की सिस अश्चाप की स्थापना बिट्ठलाथ ने 1565 में कर दी ठीक है ये तो इतना के लियर हो गए आपको गोविंद छीत चत्रोज नंदा और कुम्बे के सूर पर कशन बैठे हैं ये बल्लबाचार की हो ठीक है तो इनको याद रखेंगे अब आप से पूचा जाता है दो तो अश्चाप के कवियों का रचनाकाल माना जा ठीक है इनको याद रखेंगे और अंगला दोस्तो है अश्चाप के कवियों में भासा के सबसे धनी कवी कौन थे ये अगर पूरा वीडियो आपने देख लिया तो चाहिए नेट एक्जाम हो पीजी टी एक्जाम किसी भी एक्जाम में आप दे रहे हैं अश्चाप से इसक सूर के पस्चाथ सरवादेक पिरसिद्ध कवी कौन थे सूर के पस्चाथ बतानी है अगर आप से बनता है तो आप कमेंट में जरूर लेखा करें और आपका यहाँ पर बिलको सही आंसर होगा नंददास जी हाँ दोस्तों नंददास सूर के पस्चाथ जो थे नंददास का इस्थान आता है ठीक है इनको याद रखेंगे और नंद दास आपका उत्तर बिलको सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो अश्ट चाप के कभियों में सब्द सिल्पी कौन मान जाते हैं सब्द सिल्पी तो दो सेकंड है आपको उत्तर चैन करना है और जो सब्द सिल्पी मान ज जाते हैं ठीक है सब्द सिल्पी नेक्स्ट प्रस्ण है दोस्तो आपका अश्ट चाप के कभियों में काब सुस्टव एवं भासा की प्रांजकता में सूर्दास के बाद दूसरे स्थान के कभी कौन थे तो अश्ट चाप के कभियों में बताना दोस्तों काब सुस्टव भा ना है और अश्ट चाप के प्रतम कभी माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं बहुत ही बढ़ी यह प्रस्ण कई बार पूचा गया दोस्तो अश्ट चाप के जो प्रतम कभी माने जाते हैं दो सेकंड में आप कमेंट में जरूर लिखते जाएं अपना टेस्ट भी करते जाएं और वो मान जाते हैं कौन, कुमभन दास, कौन मान जाते हैं, अस्च चाप के परतम कभी, कुमभन दास, शबसे बरस्ट कभी भी मान जाते हैं, कुमभन दास, ठीक है अंगला question दोस्तो अश्चाप कभियों में बह कभी जिनका महत्तो साहत्यक द्रश्टी से ना होकर एतिहासिक द्रश्टी और विवस्ता संचालन की द्रश्टी से था वो कौन से कभी थे जिनका दोस्तो साहित्यक द्रश्टी से महत्य नहीं था बरन यतिहासिक और विवस्ता संचालन की द्रश्टी से महत्य था तो वो कभी थे कश्नदास कौन से कभी थे कश्नदास थे जिनका महत्य था विवस्ता संचालन की द्रश्टी से थीक है अंगला आपसे पूछा जाता है रचना की प्रचुरता तथा बिसाई की बिविदिता की दरश्टी से अस्ट शाप के कभियों में सरवोच इस्थान किसका है रचनाओं की प्रचुरता बिसाई की बिविदिता की दरश्टी से अस्ट शाप के कभियों में सरवोच इस्थान क इसका माना जाता है प्रश्ण किर्मांक 12 में और दो सेकंड में आप अपने उत्तर का चेहन करेंगे तो आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तो नंद दास नंद दास रचना की पिरचुड़ता विसाई की बिविदिता की दस्टी से नंद दास अस्ट चाप के सरवोच कभी सरवो कहाँ आपके कभी थे इनमें एक एहसे भी कभी थे जो पिताप उत्र थे यानिकि आपके को मभण दास है ना और कभी कौन थे और प्रश्न किरमांग चौदा में आपका बिलकुस सही आंसर होगा वो कभी कौन थे दोस्तो कुमभन दास कौन थे कुमभन दास ये जेश्ट थे प्रतम कभी भी यही माने जाती हैं अगला है अश्ट चाप के सबसे कनिष्ट कभी कौन थे यानि कि 15 का उत्तर बताना है सबसे कनिष्ट बताना है और सबसे जेश्ट थे कुमभन दास और सबसे कनिष्ट थे नंददास ठीक है ये आपको याद रखना है नेक्स्ट है काब सोष्ट येवं साहित रचना की उतकरष्ट थे की दस्टी से अश्ट चाप के कभिईयों में सर्फसेष्ट कभी कौन थे साहित रचना की उतकरष्टता कहा गया है तो यहां से आप confuse नहीं होना यहां पर भी एक आपका question पूछा गया था दोस्तो कि रचना की प्रचुरता तथा बिसाई की बिवदिता की दरश्टी से है ना फिर आप से यहां पूछा गया है काई कि काब सौस्टाविवम साहित रचना की उतकरश्टता की दरश्टी से जो अश्ट्छाप के कभियों में सरफ्ष्ष्ट कभी माने जाते हैं वो माने जाते हैं सूरदास ठीके सूरदास माने जाते हैं अब अंगला question दोस्तो अश्ट्छाप के कभियों में सूर के उपरांत बासल रसका सरफ्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् तो वो माने जाते हैं परमानंद दास, कौन माने जाते हैं परमानंद दास, ठीक है, अब दोस्तो वीडियो को लाइक जरू करना है, अश्ट चाप के कभियों में सूर के बाद कष्ण की संपून लीलाओं पर रचना करने वाले कभी कौन है, सूर के बाद, तो आपको उत्तर उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों वो परमानन्द ही हैं जिन्हों ने सूर के बाद करश्चन की संपूर्ण लीलाओं पर रचना की है ठीक है अंग्ला है आपको बताना है अस्चाप के कभियों में यह तो हो गया अस्चाप के कभियों में अपनी उधंदता के तो वो कौनसे कभी थे यानि कि उन्नीस का उत्तर पुंप्चों जाता है आपसे और उदंडता के कारण परसे देते दोस्तों तो वो थे छीत सौमी यह अपनी उदंडता के कारण परसे देते अश्ट छाप में ठीक है अंगला है काब सोष्टव की दरश्टी से सूर और पुन स्थान था वो था पर्मान अंददास का ठीक है पर्मान अंददास इनको याद रखेंगे नेक्स्ट आप से पूछा जाता है दोस्तों अश्ट छाप के वह कभी जिनके पद सुनकर बल्लबाचार कई दिनों तक बेहोस पड़े रहे एक कई बार कोस्चन पूछा गय यादि कि 21 का उत्तर आपको बताना है दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और दोस्तों वो जो कभी थे वो कभी थे पर्मान अंददास जिनके पद सुनकर बल्लबाचार कहा जाता है कई दिनों तक बेहोस पड़े रहे ठीक है अंगला है अश्ट छाप के वह कभी जिनके मनो मनोहर गान को सुनने एवं संगीत सीखने के लिए स्वयम तांसयन उपस्तित हुए थे तो वो कभी कौन से हैं दोस्तों बहुत ही IMP कॉस्चन है एक कॉस्चन कई परिक्षाओं में पूचा गया है और आपका उत्तर होगा गोबिंद स्वामी गोबिंद स्वामी ऐसे कभी ह हुए थे है ना इसको याद रख लेना है ठीक है किनकी गोबिंद स्वामी इनको याद रखेंगे ठीक है नेक्स्ट अच्चाप के कभियों में प्रिसिद्ध कभी संगी तग एवं गवये कौन थे 23 प्रिसिद्ध कभी संगी तग और गवये कौन थे तो 23 का आंसर होगा गो योगता एबं प्रबंद को सलता के कारण अधिकारी पद पर आसीन होने वाले कभी कौन थे अश्च्छाप के कवियों में बुद्धी योगता एबं प्रबंद को सलता के कारण अधिकारी पद पर आसीन होने वाले जो कभी थे बो थे दोस्तों आपके कौन आपको पता है कि क अधिकारी पद्र पर आजीन हुए क्रश्नेदास जी ठीक है नेक्स्ट आपका स्ट्षाप के कवियों में सरवादेक काब सास्त्री ये कौन थे बहुत ही बढ़ी या प्रस्ने सरवादेक काब सास्त्री ये बताना है तो कौन थे 25 का आंसर अगर आप से बर रहा है तो आप कमेंट में जरूर लिखते जाएं और यहाँ पर आपका उत्तर होगा सरवादेक जो काब सास्तिय थे दोस्तों वो थे नंददास ठीक है नंददास आपका बिल्कुस सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है राजा मानसे ने किस अस्ठचाप कभी को सोने की तलवार मोहरें इत्यादी देनी चाही थी जिसे उन्होंने इंकार कर दिया था तो किस कभी को देनी चाही थी दोस्तों राजा मानसे ने और वो कभी थे कुमबंदास कुम्बन दास कुराजा मान से ने अश्ट चाप कभी है थे कुम्बन दास और इने सोने की तलबार मुहरे आदी देनी चाही लेकिन कुम्बन दास ने क्या किया था मना कर दिया था ये अश्ट चाप के प्रतम कभी थे अश्ट साप के स्रिष्ट कभी थे बरिष्ट कभी थे वक्ति ये अश्च्छाप के कवियों का फिर्मुक बेसाय था ठीक है अंगला क्वेश्चन है दोस्तों मुगल समराट अकबर के फतेपुर्ने मंतर पर किस अश्च्छाप के कवि को बेहद गिलानी हुई थी और उन्होंने एह कहा था कि संतन को कहां सी किरो सी किरी सो काम एक क कभी ने कही थी तो वो कही थी कुम्बंदास ने बहुत ही बढ़िया है दोस्तों एक कुम्बंदास की पंक्ति मान जाती है संतन को कहां सी किरो सो काम सी करी सो काम एक पंक्ति कई बार पूंची के कुम्बंदास की अब आपको पता चल गया कि ये पंक्ति इन्होंने क्यों क कही थी मुगल समराट अकबन ने इन्हें फ़तेपूर ने मंतरन किया और इन्होंने दोस्तों बेहद गिलानी हुई थी इन्हें और इन्होंने ये कहा था कंसंतन को कहा सीकिरी सोकाम इसलिए ये पंक्ति बहुत महत्पूर है कई बार पूछी भी जाती है अश्चाप के कभिय कभियों में कष्ण लीला का संपूर बरनन करने वाले कभी कौन थे यानि कि 29 का कष्ण लीला का संपूर बरनन करने वाले जो कभी थे दोस्तों वो थे सूर्दास और परमाननदास ये दो यहांसे कभी थे जिन्होंने कष्ण लीला का शंपूर बरनन किया है ठीक है नेक्स अस्चाप कभियों में जडिया कभी कहा जाता है तो किसे कहा जाता है दोस्तों जडिया कभी बहुत ही बढ़ीया प्रस्ण है कई बार पूचा भी गया है अब इनको जडिया कभी क्यों कहा जाता है दोस्तों यह कहा जाता है रास पंच अध्याई रचना में अदबुत पंचे अध्याई और इस रचना में अदबुत सब्द गठन कोंसल का कारण ने जडिया कहा गया और एक कभी थे जिने जडिया कहा जाता था नंददास जी ठीक है नंददास जी थे और अंगला है दोस्तों सब्द गठन कोंसल की द्रश्टी से अस्ट चाप कभियों में स्रिष्ट कों थे नंददास पद रचना की द्रश्टी से सबसे जो स्रिष्ट थे वो परमान अंददास लेकिन संगीत आत्मक्ता की द्रश्टी से जो स्रिष्ट थे वो कौन थे वो आपको बताना है तो आपका उत्तर होगा गोबिंद स्वामी ठीक है अब दोस्तों बेंदियों में हिंदी का गीत गोबिंद हैना कही जाने बाली रचना रास पंचाद्याई, नंद दास करत, ब्योगी हरी ने कौमल कांथ पडावली के कारणे ने इसे कहा था। किस ने कहा था बेयोगी हरी ने यह याद रख लेना अगर आप से पूचा जाए किस रचना को गीत गोविंद कहा जाता है बहर रचना कौन सी है नंददास की जिसे गीत गोविंद कहा जाता है तो रास पंच अध्याई को कहा जाता है क्यों कहा जाता है इन्होंने कौमल कांत पदावली के कारणे से कहा जाता है और किस ने कहा है तो वो बेयोगी हरी ने कहा है ठीके ये आपके तीन चार कोस्चने यहां से कबर हो जाते हैं तो इनको याद रखेंगे अब दोस्तों राजस्तान से संबंदेत अश्चाप कभियों में एक मात्र कभी जिनका संबंद आत्री भरतपुरसी था तो वो कभी कौन थे और वो कभी थे दोस्तों आपके गोविंद स्वामी जिनका संबंद राजस्तान के आत्री भरतपुरसी था गोविंद स्वामी का ये गवईया थे संगीत अगभी थे और कभी थी थे अब अंगला question है आपको बताना है ब्रजमंडल के महावन इस्थान गद मखंडी इस्थान में निवास करने वाले अश्ट चाप कभी कौन थे? यानि कि 34 का answer ब्रजमंडन के महावन इस्थान पे तो वो थे गोविंद स्वामी कौन थे? गोवंद स्वामी ये दोस्तो ब्रजमंडन के कदम खंडी इस्थान में निवास करने वाले अश्ट चाप कभी थे? इनको याद रखेंगे ठीक है? अब दोस्तो आज का आपका चेलेंज प्रस्न हैं चेलेंज प्रस्न में आपको बताना है कि नंद दास को जड़िया कभी किसने कहा है? आपने आज देख लिया कि नंद दास को जड़िया कभी क्यों कहा जाता है? और इनने जड़िया कभी कह प्रफा किसने हैं ये भी आपको पता होनी चाहिए ठीक है तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे वीडियो को सेर करेंगे और दोस्तों आप चैनल के जॉइन मेंबर बन सकते हैं जॉइन मेंबर का एक वाट्सव गुरोफ है ठीक है और वहां पर उनको पीडियाप बताएंगे मैंने तीन ट्रिक आपको बताई हैं तीन मैंसे कौनसी अच्छी लगी ये भी आपको बताना है दोस्तों इससे पहले कि जो वीडियो है पूरी हिंदे साहित ट्रिक्स की एक प्लेलिस्ट है वो प्लेलिस्ट में जाकर कि आप पूरी हिंदी साहित ट्रिक्स वाल 9098609291 यह आपको वाट्सव ग्रोप है और वाट्सव ग्रोप में जोड़ सकते हैं वीडियो को लाइक कर सकते हैं सेयर कर सकते हैं आज के वीडियो के लिए वास इतना ही जै हिन